नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट। Haryana में रात को ठंड और दिन में गर्मी से बिगड़ रहा लोगों का स्वास्थ्य, जानिए कब तक रहेगा ऐसा मौसम। Haryana और एनसीआर दिल्ली में मौसम में उतार चढ़ाव जारी है। सुबह और शाम के समय ठंड और कुछ एक स्थानों पर हल्की धुंध देखने को मिल रही है। दोपहर बाद मौसम में गर्माहट दर्ज हो रही है। नवंबर के आखिरी सप्ताहांत में भी अभी तक शीत ऋतु का संपूर्ण असर नहीं हुआ है, क्योंकि वर्तमान में देश के उत्तर पर्वतीय क्षेत्रों में कमजोर पश्चिमी विक्षोभ की वजह से केवल पर्वतीय क्षेत्रों पर हल्की बर्फबारी हो रही है। हिमालय की तरफ से उत्तरी पश्चिमी से ठंडी और शुष्क हवाओं की वजह से संपूर्ण मैदानी राज्यों विशेषकर Haryana व एनसीआर दिल्ली में रात्रि का पारा लुढ़क रहा है। Haryana में अल सुबह और शाम को ही ठंड अपना रंग दिखा रही है, जबकि अभी दिन के तापमान में विशेष गिरावट दर्ज नहीं हो पा रही है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में काफी अंतर दर्ज किया जा रहा है, जिस कारण से मौसम आमजन के स्वास्थ्य के लिए अनुकूल नहीं है। दिसंबर के प्रथम सप्ताह तक इसी तरह का मौसम रहने की संभावना व्यक्त की जा रही है। दिसंबर महीने के दूसरे सप्ताह के दौरान सक्रिय मौसम प्रणाली के कारण मौसम के करवट लेने की संभावना बन रही है, जिससे संपूर्ण इलाके में दिन और रात्रि यानी अधिकतम और न्यूनतम तापमान में गिरावट और शीत ऋतु के सभी रंग यानी कंपकपा देने वाली ठंड, धुंध, कोहरा, पाला, कोल्ड डे, शीतलहर आदि देखने को मिलेंगे। Haryana को तीन बड़ी परियोजनाओं की सौगात, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, राज्यपाल व सीएम खट्टर ने किया अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का शुभारंभ। कुरुक्षेत्र की पावन धरा पर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2022 का आगाज महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने गीता पूजन और यज्ञ में आहुति डालकर किया। इस अवसर पर महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने प्रदेशवासियों को तीन बड़ी परियोजनाओं, मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सर्वेक्षण योजना, Haryana ई टिकटिंग प्रोजेक्ट व नौ सौ पचास करोड़ रुपए की लागत से सिरसा जिले के मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास कर सौगात दी। इस महोत्सव के साथ साथ सूचना जनसंपर्क एवं भाषा विभाग की राज्य स्तरीय हाईटेक प्रदर्शनी, Haryana व मध्य प्रदेश पवेलियन, गीता शिल्प मूर्ति उद्यान का भी महामहिम राष्ट्रपति ने शुभारंभ किया। इसके बाद राष्ट्रपति कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में तीन दिवसीय अंतर्राज्यीय गीता सेमिनार का शुभारंभ किया। Haryana में खत्म हो सकती है एमबीबीएस विद्यार्थियों की हड़ताल, सीएम मनोहर ने आज बातचीत के लिए बुलाया। Haryana की पॉलिसी का विरोध कर रहे मेडिकल के विद्यार्थियों की मुलाकात अब Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल के साथ होगी। इस संबंध में संबंधित विभाग मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर्च के निदेशक की ओर से लिखित सूचना जारी कर दी गई है। एमबीबीएस के विद्यार्थियों के दस प्रतिनिधियों के साथ Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल चंडीगढ़ में बुधवार को उनकी मांगों और चल रहे आंदोलन को लेकर विस्तार से चर्चा करेंगे। इससे पहले Haryana के मुख्यमंत्री के प्रमुख सचिव वी उमाशंकर और मुख्यमंत्री ऑफिस के आला अफसर मेडिकल विद्यार्थियों से बातचीत कर चुके हैं, लेकिन यह बातचीत सिरे नहीं चढ़ पाई थी। इसके बावजूद एमबीबीएस के विद्यार्थी अपने धरने और प्रदर्शन जारी रखे हुए हैं। बुधवार को दोपहर बाद यह बैठक चंडीगढ़ में Haryana निवास अथवा मुख्यमंत्री के कैंप ऑफिस पर किए जाने की उम्मीद है। इस दौरान बॉन्ड पॉलिसी का कोई सर्वमान्य हल निकालने का प्रयास किया जाएगा।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Haryana में देखा विश्व का सबसे बड़ा पराठा, देसी घी की जलेबी का लिया स्वाद। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मंगलवार को ब्रह्म सरोवर स्थित Haryana कला एवं संस्कृति विभाग व Haryana कला परिषद के Haryana मंडप का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने सबसे पहले रॉयल पराठा जंक्शन का निरीक्षण किया। यह उन्होंने विश्व के सबसे बड़े पराठा को देखा और देसी घी की जलेबी का स्वाद भी चखा। इसके पश्चात उन्होंने कुरुक्षेत्र के मशहूर शीशपाल हलवाई की रबड़ी जलेबी की भी सराहना की। गोहाना के मशहूर जलेबी को देखकर महामहिम राष्ट्रपति ने भूरी भूरी प्रशंसा की। इसके पश्चात राष्ट्रपति ने Haryana मंडप में Haryana के ग्रामीण हस्तशिल्प कला का नमूना सहतूत की बनाई गई पुरानी टोकरी भी देखी। इसके पश्चात उन्होंने हिसार के मास्टर विजेंद्र सिंह द्वारा पहली सदी से लेकर अब तक जारी किए गए सभी सिक्के, जिनमें भारतीय रियासतों के सिक्के, स्टाम्प, कोडी शामिल हैं, उनकी भी जानकारी हासिल की। पंडाल में हरियाणवी कल्चर को भी पूरी तरह से प्रदर्शित किया गया, जिसमें भेड़ बकरियों का बाड़ा, कुम्हार, ग्रामीण Haryana, ट्रैक्टर, बैलगाड़ी व कुएं से पानी लेकर आती महिलाएं भी दर्शाई गई। पंडाल में Haryana कला परिषद द्वारा हरियाणवी संस्कृति को दर्शाने के लिए अलग अलग पंडाल सजाए गए हैं। इस दौरान हरियाणवी कलाकार महावीर गुड्डू भी अपनी मंडली के साथ हरियाणवी संस्कृति का समा बांधते हुए नजर आए। दिग्विजय चौटाला की दीपेंद्र हुड्डा को चुनौती, किसके सरपंच पार्षद ज्यादा बने, जजपा व कांग्रेस का सम्मेलन बुलाकर देख लें। पंचायत चुनाव परिणाम को लेकर कांग्रेस नेता दीपेंद्र हुड्डा के दावे पर जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी के प्रधान महासचिव दिग्विजय चौटाला ने दीपेंद्र हुड्डा को खुली चुनौती दी है। दिग्विजय ने कहा कि हाल ही में वे प्रदेश में पंचायत चुनाव में पार्षद, पंच, सरपंच सबसे ज्यादा जेजेपी के बने हैं। उन्होंने कहा कि अगर दीपेंद्र हुड्डा को कोई शक है तो वो सम्मेलन कर कांग्रेस व जेजेपी के समर्थित पार्षदों व सरपंचों को एक साथ बुलाकर देख ले कि किसके ज्यादा है। दिग्विजय ने कहा कि इससे दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। Haryana में कलेक्टर रेट 2023 निर्धारित करने के लिए शुरू हुई नई प्रक्रिया। Haryana सरकार के निर्देशों के अनुसार कलेक्टर रेट 2023 निर्धारित करने के लिए नई प्रक्रिया अपनाई जाएगी। इसके तहत सभी स्थानों का सर्वे कर कलेक्टर का ड्राफ्ट जारी किया जाएगा और उस पर ऑनलाइन आपत्तियां एवं दावे भी आमंत्रित किए जाएंगे। जींद के डीसी डॉक्टर मनोज कुमार ने बताया कि राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा कलेक्टर रेट निर्धारण को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जिनके अनुसार साल दो हजार तेईस के कलेक्टर रेट का निर्धारण नई प्रक्रिया के तहत किया जाएगा। निर्देशों के अनुसार तहसील स्तरीय कमेटी मार्केट रेट का सर्वे करेगी और उसके बाद कलेक्टर रेट का ड्राफ्ट जारी किया जाएगा। एस्टेट परीक्षा केंद्रों के आसपास धारा 144 लागू करने के निर्देश, तीन लाख पाँच हजार सात सौ सत्रह अभ्यर्थी देंगे यह परीक्षा। Haryana शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी एस्टेट के निष्पक्ष और नकल मुक्त संचालन को सुनिश्चित करने के लिए Haryana के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने सभी उपायुक्तों को जिलों में सभी परीक्षा केंद्रों के आसपास लोगों को एकत्र होने से रोकने के लिए दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी की धारा 144 लागू करने के निर्देश जारी किए हैं, ताकि एस्टेट में नकल को पूरी तरह से रोका जा सके। कौशल ने यह निर्देश राज्य के सभी जिला उपायुक्तों के साथ Haryana शिक्षक पात्रता परीक्षा दो के संबंध में वर्चुअल बैठक की अध्यक्षता करते हुए दिए हैं। Haryana स्कूल शिक्षा बोर्ड के द्वारा तीन और चार दिसंबर 2022 को आयोजित की जाने वाली Haryana शिक्षक पात्रता परीक्षा में कुल तीन लाख पाँच हजार सात सौ सत्रह अभ्यर्थी शामिल होने वाले हैं और इस परीक्षा के लिए एक हजार छियालीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। साथ ही आपको बताते चले कि परीक्षा शुरू होने से दो घंटे दस मिनट पहले अभ्यर्थियों का प्रवेश सुनिश्चित करने के निर्देश जारी किए गए हैं, ताकि वे परीक्षा केंद्र पर मेटल डिटेक्टर से तलाशी, बायोमेट्रिक उपस्थिति और अन्य अनिवार्य औपचारिकताओं को समय पर पूरा कर सकें। किसानों के लिए खुशखबरी, सोनीपत रेलवे स्टेशन पर 2700 मीट्रिक टन खाद पहुंची। सोनीपत जिले में रबी सीजन में डीएपी खाद की कमी झेल रही किसानों के लिए राहत की खबर है। सोनीपत रेलवे स्टेशन पर 2700 मीट्रिक टन खाद का रैक लग चुका है, जिसके बाद न केवल सोनीपत के किसानों को लाभ पहुंचेगा बल्कि रोहतक व पानीपत के किसानों को भी सोनीपत से खाद भेजा जाएगा। अगले दो से तीन दिनों के अंदर खाद विक्रेताओं तक खाद पहुंच जाएगा, जिसके बाद किसान आसानी से खाद प्राप्त कर सकते हैं। Haryana जेल विभाग में आई अनेक पदों पर भर्ती, नहीं होगी कोई लिखित परीक्षा। Haryana जेल विभाग ने Haryana के विभिन्न जेलों में भर्ती के लिए आवेदन मांगे हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। जो भी इन पदों पर आवेदन भेजने के इच्छुक हैं वह इंटरव्यू के लिए जा सकता है। पुरुष और महिला दोनों वर्गों के उम्मीदवार इस भर्ती में हिस्सा ले पाएंगे। इंटरव्यू की तिथि की बात करें तो तीन दिसंबर दो हजार बाईस तय की गई है। यह भर्तियां निःशुल्क यानी फ्री की जाएंगी। न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु बयालीस वर्ष निर्धारित की गई है। आपको बता दें कि ये भर्तियां सहकर्मी अध्यापक के सात पोस्टों पर की जाएंगी। साथ ही काउंसलर के पंद्रह पद रखे गए हैं और प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर के चार पद शामिल किए गए हैं। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को आवेदन भेजने की कोई आवश्यकता नहीं है। उम्मीदवार सीधा इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। साथ ही इंटरव्यू के लिए जाते समय अपने सभी संबंधित दस्तावेज अपने साथ लेकर अवश्य जाएं। Haryana में ग्रुप डी के बाईस हजार पदों पर भर्ती के लिए पंद्रह दिनों में जारी होगा शेड्यूल, फरवरी में सीईटी संभव। Haryana में ग्रुप डी के बाईस हजार पदों पर भर्तियों के लिए रूपरेखा तैयार हो रही है। Haryana कर्मचारी चयन आयोग द्वारा विभागों के अनुसार पंद्रह दिन में भर्ती के लिए पदों को विज्ञापित किया जाएगा। इसके बाद ग्रुप डी के लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीईटी दो हजार तेईस फरवरी में होगा। इस परीक्षा को भी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए ही आयोजित करेगी, जिसमें दस लाख पचास हजार से अधिक अभ्यर्थी हिस्सा लेंगे। परीक्षा दो दिनों में सुबह और शाम की शिफ्ट में आयोजित की जाएगी। एक दिन रिजर्व के रूप में रखा जाएगा ताकि कहीं गड़बड़ या फिर अन्य परेशानी होने की संभावना पर उस दिन परीक्षा ली जा सके। आयोग के पास बारह सौ से ज्यादा परीक्षा केंद्रों का डाटा है, उसी के अनुसार केंद्र बनाए जाएंगे तथा जो परीक्षा केंद्र पिछली परीक्षा में पैमानों पर खरे नहीं उतरे हैं उन्हें बदला भी जा सकता है। ग्रुप सी के लिए पांच व छह नवंबर को ही सीईटी का रिजल्ट बीस दिसंबर तक आने की संभावना है। तीस नवंबर को एनटीए की तरफ से रिस्पॉन्स शीट परीक्षार्थियों की ईमेल या फिर आईडी पर भेजी जाएगी। एक या दो दिसंबर को अभ्यर्थियों से ऑब्जेक्शन मांगे जाएंगे। इसके लिए परीक्षार्थियों को तीन दिन का वक्त दिया जाएगा। ग्रुप सी की भर्ती को पूरा करने की प्रक्रिया मई दो हज़ार तेईस तक चलेगी। इसके साथ ग्रुप डी की प्रक्रिया भी आगे बढ़ेगी।
Haryana में व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी लागू करने की तैयारी में मनोहर लाल सरकार, कबाड़ हो जाएंगे आपके पुराने वाहन। Haryana की मनोहर सरकार जल्द ही डेढ़ दशक पुराने व्हीकल वालों को व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी पर कैबिनेट की मोहर लगवाने की तैयारी में है। वैसे भी राज्य सरकार की ओर से एक दिसंबर को मंत्रिमंडल की बैठक बुलाई गई है। परिवहन विभाग के आला अफसर इस संबंध में अपना होमवर्क पूरा कर मंत्री को अवगत करवा चुके हैं। हालांकि इस दिशा में पहले भी राज्य सरकार के आला अफसर बेहद ही गंभीरता के साथ में काम कर रहे हैं। उल्लेखनीय है कि केंद्र सरकार की ओर से घिसे पिटे सरकारी वाहनों को भारतीय सड़कों से कम से कम करने के उद्देश्य से मसौदा तैयार कर लिया गया है, जिसमें पंद्रह साल से अधिक पुराने सरकारी वाहनों का पंजीकरण दोबारा से यानी रिन्यू नवीनीकरण नहीं होगा। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की ओर से साफ कर दिया गया है कि एक अप्रैल 2023 से इसे लागू कर दिया जाएगा। साथ ही निगम और परिवहन विभाग को भी पंद्रह साल से अधिक पुरानी बसों और गाड़ियों को कबाड़ करना अनिवार्य कर दिया गया है। पंचायती राज प्रतिनिधियों के शपथ ग्रहण के दौरान Haryana में नहीं जाएगी बिजली, इंटरनेट भी नहीं होगा बंद। Haryana में पंचायती राज संस्थाओं के नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों को तीन दिसंबर को सुबह ग्यारह बजे शपथ दिलाई जाएगी। इसके लिए विकास एवं पंचायत विभाग के अपर मुख्य सचिव ने सभी जिला उपायुक्तों को पत्र लेकर शपथ ग्रहण समारोह के दौरान बिजली व इंटरनेट सेवा दुरुस्त रखने के आदेश दिए हैं, जिसमें स्पष्ट कहा गया है कि शपथ ग्रहण कार्यक्रम को मुख्यमंत्री मनोहर लाल और विकास एवं पंचायत अधिकारी देवेंद्र बबली ऑनलाइन सीधा संबोधित करेंगे। इसके लिए सुनिश्चित किया जाए कि कार्यक्रम के दौरान बिजली की सप्लाई बाधित न हो और उचित इंटरनेट कनेक्टिविटी भी उपलब्ध हो सके, ताकि नवनिर्वाचित सदस्यों द्वारा मुख्यमंत्री व विकास एवं पंचायत मंत्री का संदेश सुना व देखा जा सके। शनिवार तीन दिसंबर को सुबह ग्यारह बजे पंच और सरपंच को ग्राम स्तर पर ग्राम संरक्षकों द्वारा शपथ दिलाई जाएगी, जबकि पंचायत समिति सदस्यों को खंड स्तर पर आईएएस व एचसी अधिकारी शपथ दिलाएंगे, तो वहीं जिला पार्षदों को जिला स्तर पर जिला उपायुक्त यानी डीसी शपथ दिलाएंगे। पानीपत से सालासर धाम के लिए रोडवेज बस सर्विस शुरू, जानिए टाइम टेबल। Haryana रोडवेज ने पानीपत से सालासर धाम के लिए सीधी बस सेवा की शुरुआत की है। करनाल पानीपत लोकसभा क्षेत्र के सांसद संजय भाटिया ने मंगलवार की सुबह पहली बस को पूजा अर्चना के बाद झंडी दिखाकर रवाना कर दिया। वहीं रोडवेज विभाग की ओर से इस बस को हनुमान स्वरूप में ही सजाया गया था। श्रद्धालुओं की मांग को देखते हुए रोडवेज विभाग ने यह बस सेवा शुरू की है। यह बस प्रतिदिन पानीपत से प्रातः साढ़े सात बजे चलेगी और अगले दिन यही बस सालासर धाम से प्रातः साढ़े सात बजे वापस पानीपत के लिए रवाना होगी। एम्स का ई हॉस्पिटल डेटा रिस्टोर किया गया, कामकाज अभी मैनुअली ही किया जाएगा। सिस्टम सैनिटाइज करने में अभी और लगेंगे चार दिन। हैकर्स के कब्जे में सात दिन रहने के बाद दिल्ली एम्स में ई अस्पताल का डेटा फिर से सर्वर पर आ गया है। हालांकि अभी यह कामकाज मैनुअली ही किया जा रहा है। दिल्ली एम्स का सर्वर तेईस नवंबर से बंद है। खबर है कि इसे हैक कर लिया गया था। सोमवार को खबर आई थी कि हैकर्स ने दिल्ली एम्स से दो सौ करोड़ रुपए की मांग की थी। इसे चालू करने से पहले मंगलवार को केंद्रीय गृह मंत्रालय में हाई लेवल स्तर पर बैठक हुई। इसमें आईबी, एनआईए, पुलिस, एनआईसी और एम्स के अधिकारी शामिल हुए। बैठक की डिटेल तो बाहर नहीं आई, लेकिन एम्स ने विज्ञप्ति जारी कर बताया कि सेवाओं को चालू करने से पहले नेटवर्क को सैनिटाइज किया जा रहा है। पूरी प्रोसेस में अभी चार दिन और लगेंगे।
बाजार ने फिर नया ऑल टाइम हाई बनाया। सेंसेक्स बासठ हजार आठ सौ सतासी के स्तर पर पहुंचा तो निफ्टी भी रिकॉर्ड हाई स्तर पर बंद हुआ। शेयर बाजार ने हफ्ते के दूसरे कारोबारी दिन फिर नया रिकॉर्ड बनाया है। सेंसेक्स एक सौ सतहत्तर अंक की तेजी के साथ बासठ हजार छह सौ इक्यासी के स्तर पर बंद हुआ। इसके साथ ही सेंसेक्स ने अपना नया क्लोजिंग हाई भी बनाया है। वहीं निफ्टी की बात करें तो निफ्टी ने भी नया ऑल टाइम हाई और क्लोजिंग हाई बनाया है। यह पचपन अंक की बढ़ोतरी के साथ अठारह हजार छह सौ अठारह के स्तर पर बंद हुआ। वहीं सराफा बाजार की बात करें तो सोने और चांदी में गिरावट देखने को मिली है। चौबीस कैरेट सोना बावन हजार सात सौ पिचहत्तर रुपए प्रति दस ग्राम पर बंद हुआ है। चांदी की बात करें तो ये इकसठ हजार छह सौ पिचासी रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। रुपया डॉलर के मुकाबले तीन पैसे कमजोर हुआ है। एक डॉलर का रेट इक्यासी रुपए इकहत्तर पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।